नमस्कार, मैं आर के जायसवाल और आप देख रहे हैं JANMAT KI PUKAR न्यूज़।
श्रीनगर क्षेत्र के कन्हैया नगर में खुले शराब के ठेके का विरोध कर रहे लोगों पर अपनी राजनीति चमकाने के लिए झूठा विरोध करने के आरोप लग रहे हैं। ठेके का विरोध कर रहे लोगों पर भाड़े की महिलाएँ लाने का भी आरोप लगा है। JANMAT KI PUKAR के साथ बातचीत में कन्हैया नगर स्थित शराब ठेके के मकान मालिक सुनील भाटी ने स्पष्ट कहा है कि विरोध में शामिल हो रही महिलाएँ ठेके से काफी दूर रहती हैं, तो आखिर शराब खरीदने आने वाले लोग उनके घरों की कुंडियाँ कैसे खड़का सकते हैं। सुनील भाटी ने आरोप लगाया है कि कुछ स्थानीय स्तर के छुटभैये नेताओं द्वारा यह सारी नौटंकी की जा रही है। उन्होंने स्पष्ट किया कि यह ठेका आबादी से दूर और कॉलोनी से अलग सड़क की दूसरी ओर अवस्थित है। साथ ही ठेके के आसपास कोई स्कूल या धार्मिक स्थल भी नहीं, फिर भी इसका विरोध हो रहा है। शराब ठेके के मकान मालिक से हमारे मुख्य संपादक आर के जायसवाल ने उनसे बातचीत की। देखिए सुनील भाटी का इंटरव्यू।
नमस्कार, आप देख रहे हैं JANMAT KI PUKAR न्यूज़ और मैं अभी मौजूद हूँ त्रिनगर में, जहाँ पर नए शराब के ठेके को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं विपक्षी पार्टी के लोग, वहाँ के आईडब्ल्यूए के लोग और उसके मकान मालिक हमारे साथ बैठे हैं सुनील भाटी जी। सुनील भाटी जी, शराब ठेके को लेकर आईडब्ल्यूए के लोग और पार्टी के लोग भी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, धरना कर रहे हैं, आपका क्या कहना है?
हमारा इसमें इतना ही कहना है, ये ठेके जो खुले हैं ये सरकार की पॉलिसी के तहत खुले हैं और अगर सरकार की पॉलिसी कोई है तो उसके तहत नियमित खोले गए ठेकों को अगर सरकार ही बंद कर सकती है, या तो अपनी पॉलिसी चेंज कर दे तो ठेके ऑटोमेटिकली सब बंद हो जाएँगे। हम भी उस बात से सहमत हैं, सरकार पॉलिसी बंद करती है तो हम भी बंद कर देंगे, क्योंकि हमने भी इसको आगे दिया, क्योंकि जिसको रेंट पे दिया हुआ है उसने भी सरकार से परमिशन लेके ही इसको खोला है और सारे नॉर्म्स जो पूरे होते हैं उसी के तहत ही खुला है।
फिर हंगामा क्यों हो रहा है भाटी साहब?
हंगामा तो इसलिए है जो, जो आसपास के जो दो चार लोग हैं जिन्हें यहाँ लगता है कि उन्हें ये ठेका बंद कराने से टिकट मिल जाएगी और वो उसके लिए प्रयासरत रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं हम आत्मदाह कर लेंगे, कुछ लोग कहते हैं कि भाई हमें यहाँ नज़दीक में लोग पेशाब करते हैं या बोतलें फोड़ते हैं। कुछ ऐसी बहनें भी वहाँ पहुँची जो हमारे वहाँ रहती ही नहीं हैं, जो दूर दूर सात आठ गलियाँ दूर हमारे से रहती हैं, जिनका इसे हमारी प्रॉपर्टी के आसपास से कोई लेना देना नहीं है। ज़बरदस्ती उनके घरों में विवाद है, आपसी हस्बैंड का विवाद है, मिसेज़ का विवाद है, वो अपनी झल्लाहट को अपने यहाँ आकर के निकालती हैं। इसके अलावा और कोई रीज़न नहीं है। इन महिला बहनों से हमारा भी आपसे आग्रह है, JANMAT KI PUKAR के माध्यम से कि हमें कोई शौक़ नहीं है इन चीज़ों का कि हमें यहाँ पे ठेका खोलना ही ज़रूरी है, क्योंकि आप लोगों ने इसको इतना बड़ा इशू बना दिया है और आप इसको न्यायालय में ले गए हैं। अगर न्यायालय ये कहता है कि इसको बंद कर देना चाहिए तो हम बंद कर देंगे, हमें कोई इसमें एतराज़ नहीं है। जैसे माता बहनें आपके हैं, हमारे घरों।
भाटी साहब, शराब ठेके को लेकर बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि खूब बड़ी राजनीति हो रही है, चुनावी मुद्दा बनता जा रहा है अभी।
चुनावी मुद्दा तो ये लोग जो पॉलिटिकल पार्टी के कार्यकर्ता हैं, जो पाँच सात लोग हैं, जिन्हें सिर्फ पॉलिटिक्स करनी है, इसके अलावा इन्हें कुछ नहीं करना। जो आम जनता है उसकी कोई नाराज़गी नहीं है। इनको लगता है इस ठेके का विरोध करने से इन्हें टिकट मिल जाएगी, तो ऐसा उनका अपना मानना है। लेकिन आम जनता इस चीज़ से दूर है, उसे इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं, यही इसको कर रहे हैं, यही इसको जनता को उकसा रहे हैं, यही उन पर पैसा खर्च कर रहे हैं, यही उन लोगों को इकट्ठा करके लाते हैं। इसके अलावा कोई लोग नहीं है। हमारी आर डब्ल्यू ए से बात हुई है, उन्होंने खुद कहा, कन्हैया नगर की आर डब्ल्यू ए ने, कि ये जो ठेका है अपने बड़े रोड की तरफ है, क्षेत्र के मेन रोड की तरफ है, अंदर किसी कॉलोनी के अंदर नहीं है, तो उससे उन्हें कोई कुछ ऐतराज़ नहीं है। और मज़े की बात तो ये है, जो आसपास के लोग जिनको ये कहते विरोध कर रहे हैं, वो अपना आते हैं और लेकर चले जाते हैं, उन्हें ही कोई परेशानी नहीं है। परेशानी तो खाली इन चार पाँच सात लोगों को हो रही है, जिन्हें कभी टिकट मिली थी, हार गए, उनको दोबारा लगता है मुझे टिकट करने से मिल जाएगी, तो ऐसा वो लोग गलतफहमी के शिकार हैं, तो उन्हें रहने दीजिए।
कहती है कि लोग शराब पीकर वहीं पे पेशाब भी करते हैं, घरों के कुंडे खटकाते हैं, क्या ऐसा चाहिए?
ये बिल्कुल मिथ्या बातें हैं। ना तो जो महिलाएं, मैंने आपसे पहले भी कहा, वो महिलाएं हमारे गलियों के आसपास जहाँ पे ये शॉप खुली है, उससे कम से कम में नहीं तो आ, दस गली दूर ये लोग रहते हैं। और बाकी के जो लोग यहाँ पे आ रहे हैं, जो पाँच सात लोग हैं जो अपने आप को बीजेपी का नेता कहते हैं, कोई उनको मरने की धमकी देता है, किसी को लगता है कि वो टिकट पा जाएगा, ठेका बंद हो जाएगा। हम फिर उसी बात को कहते हैं कि माताएं बहनें हमारे यहाँ भी हैं, आप जो आप माता बहनें आती हैं हम आपका सम्मान करते हैं। फिर वही बात है कि पॉलिसी अगर सरकार बंद करती है तो हमें कोई एतराज़ नहीं, हम तुरंत बंद कर देंगे। और न्यायालय भी कहता है कि इसको बंद कर देना चाहिए, हम बंद कर देंगे, क्योंकि मैं इस मैटर को उठा करके न्यायालय में आप ही लोग ले गए हैं, हम लोग लेकर नहीं गए हैं।
यहाँ के सामाजिक कार्यकर्ता के भाजपा के नेता हैं सुनील शर्मा जी, उन्होंने कहा कि ठेका अगर जल्दी बंद नहीं हुआ तो मैं आत्मदाह करूँगा, यहीं पे सामने करूँगा, ठेके के सामने करूँगा।
देखो, वो एक पार्टी का कार्यकर्ता है और उसको लगता है ऐसा कुछ करने से उसका परिवार ठीक रहेगा, अच्छी हो उसको, उनको लगता है कि ऐसा कुछ करना चाहिए, हम उसको कह मना करते हैं, बिल्कुल भी इस प्रकार की उनको चीज़ें, ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। परिवार सबके हैं, आपका भी परिवार है, एक आप अच्छे परिवार से आते हैं, आपका भी फैक्ट्री है, काम वाम करते हैं आप लोग, आप भी एक अच्छी समझ रखते हैं, लेकिन इस प्रकार की जो आप बातें कह रहे हैं ये आपके लिए भी अशोभनीय है, अच्छी बातें नहीं हैं।
यहाँ के आम आदमी पार्टी के त्रिनगर विधानसभा के अध्यक्ष राजेंद्र शर्मा ने साफ साफ आरोप लगाया है जब कि यहाँ के भाजपा के नेता का ही मकान में खुला हुआ है। आप कितने सहमत हैं?
नहीं, इसमें बात इतनी है, भाजपा के नेता की बात नहीं है। अगर ये प्रॉपर्टी अगर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता की किसी की होती, कांग्रेस पार्टी किसी कार्यकर्ता की होती, बीएसपी की होती, सपा की होती, पार्टी किसी कोई भी हो सकती है, किसी का भी कहीं जुड़ाव हो सकता है, लेकिन जो प्रॉपर्टी होती है उसमें अगर वो नॉर्म्स पूरे कर रही है तो वहाँ सब चीज़ें खुलती हैं और सरकार की गाइडलाइन की तरह खुलती हैं। बाकी व्यक्तिगत बातें हैं, लोग आपस में कुछ भी कह सकते हैं, सब स्वतंत्र हैं, प्रजातंत्र हमारा देश है, उसमें हम रहते हैं।
भाटी साहब, जो कागजी कार्रवाई होती क्या पूरी हुई है? यहाँ पे आसपास में कोई स्कूल या कोई मंदिर तो नहीं है?
ना हमारी उन गलियों के आसपास कोई स्कूल है, ना कोई मंदिर है, उसका भी सर्वे हो चुका है। एक्साइज विभाग दो बार सर्वे करके जा चुका है और जिन लोगों ने उसकी पिटीशन डाली थी उस पिटीशन पे भी उन लोगों के साइन हो चुके हैं, उनको बुलाया गया था उस सर्वे के तहत, उन्होंने सब अपने साइन किए हैं। ये सब वहाँ भी जो न्यायालय ने कहा था उसके तहत ये सब चीज़ें प्रक्रिया पूरी हो चुकी है।
भाटी साहब, एक बुराई तो है ही शराब पीना। भाटी साहब, एक बुराई तो है ही शराब पीना, आप कैसे देखते हैं इसको?
नहीं, बुराई तो ये आज से नहीं है, जब ऋषि मुनियों के समय से ये सब चीज़ चलती आ रही हैं, आज से तो नहीं बनी है। सरकारें पहले भी रही हैं, पॉलिसियाँ पहले भी बनी हैं और बनती रहेंगी। इसको हम ये कहें कि भाई इसमें कोई बुराई है, अच्छाई है, ये बुरी चीज़ तो सभी के लिए है। जब शरीर आदमी पी के ख़राब करता है तो बुरी चीज़ तो है ही, लेकिन फिर भी लोग इसको पीते हैं, फिर भी लोग इसको पीते हैं तो उन्हें उसमें कुछ अच्छा दिखता होगा तभी लोग पीते हैं। लेकिन हम इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं, ये सब चीज़ ठीक नहीं है, स्वास्थ्य के लिए भी, परिवार के लिए भी। लेकिन सरकारों की पॉलिसी बनती हैं तो उसके सब चीज़ें खुलती भी हैं। सब सरकार से इसे राजस्व प्राप्त होता है तो सरकार की अपनी मजबूरी है।
अगर लोगों का दबाव बढ़ता है बंद करने के लिए तो क्या आप बंद करेंगे यहाँ पे?
नहीं, जैसा मैंने पहले कहा, अभी तो बंद करने का कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि जो वाद है वो न्यायालय में है। अब निर्णय न्यायालय के ऊपर है, मेरे व्यक्तिगत इसमें कोई निर्णय नहीं है। जैसे ही न्यायालय को हमें आदेश देगा, अगर वो बंद करना ही कहता तो बंद कर देंगे। बाकी सरकार की पॉलिसी के तहत न्यायालय उसको ओपन रखता है तो ओपन रहेगा।
भाटी साहब, सामने निगम का चुनाव है और इस निगम चुनाव को ऐसा दिख रहा है कि यह चुनावी मुद्दा बनता जा रहा है।
ये चुनावी मुद्दे आज निगम चुनाव से नहीं है, ये शुरू से रहे हैं। जब भी कोई नई पॉलिसी आती है तो ये सब चीज़ों के विरोध होते हैं, कोई आज पहली बार ये विरोध नहीं हो रहे हैं। तो ये चुनाव अपनी जगह है, पॉलिसियाँ अपनी जगह हैं, सरकार अपनी जगह है। सरकार को काम करना होता है, सरकार को डेवलपमेंट करनी होती है, डेवलपमेंट के लिए सरकार को फंड चाहिए होता है और फंड जो है अनेकों स्रोतों के माध्यम से आता है, खाली एक चीज़ से नहीं आता है।
कहा जाता है कि सरकार को रेवेन्यू यहाँ से बहुत अच्छा खासा मिलता है शराब के व्यापार से।
भाई सरकार से को तो मिलता ही है, कोई आज से नहीं मिलता है। जब से सरकारें बनी हैं तब से मिलता आया है और उन्हें मिलता रहेगा। भाई जगह आगे पीछे हो सकती हैं, चेंज हो सकती हैं, लेकिन रेवेन्यू सरकार की जो पॉलिसी तरह बची बन रही हैं, इतनी बड़ी ये इंडस्ट्री है, चल रही है, सरकार को उसको रेवेन्यू दे रही है तभी तो चल रही है।
भाटी साहब, आप यहाँ के त्रिनगर के पुराने बासिंदे हैं, आप शायद आप यूपी भी चले गए हैं, तो क्या यहाँ फिर से रहने का विचार है या क्या कभी कभी आते हैं यहाँ पर?
मेरा परिवार यहीं पर है, कहीं गया नहीं है। पूरी फैमिली यहीं पे है, मेरे भाई भी यहीं पे हैं, पिताजी भी यहीं पे हैं, माताजी भी यहीं पे और मैं भी यहीं पे आपके सामने उपस्थित हूँ। तो ऐसा तो ये कहना जो लोग कहते हैं, काम है, काम के सिलसिले में लोगों को आना जाना होता है। तो कुछ लोगों को लगता है कि शायद उनको इस चीज़ का फ़ायदा मिल जाएगा कि शायद मेरे जाने से उनका टिकट में कोई दावेदारी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो हो सकता है उनको ऐसा उनको ऐसा कहने में मज़ा आता होगा, तो उनकी अपनी राय, मेरी ऐसी कोई राय
आप एक पार्टी का यहाँ के प्रमुख चेहरा रहे हैं, पार्टी अगर आपको चुनाव लड़ाने की सोचे तो आपका क्या विचार?
ये संगठन सर्वोपरि होता है, संगठन जो आदेश करता कार्यकर्ता को, संगठन के सब कार्यकर्ता काम करते हैं।
तो हमारे साथ बात कर रहे थे त्रिनगर में खोले गए शराब के ठेके का मकान मालिक। मिलते हैं किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।